कहा जाता है कि टैलेंट कभी किसी के व्यर्थ नहीं जाता है। आज की डेट में हर व्यक्ति के पास अपना अपना एक टैलेंट है। किसी व्यक्ति का संगीत एक टैलेंट है, किसी व्यक्ति का जॉब की तरफ जाना एक टैलेंट है, कोई व्यक्ति मैकेनिक में अपना टैलेंट रखता है। हर व्यक्ति के पास एक न एक ऐसा टैलेंट है जो उसे ज़िंदगी में बहुत आगे तक ले जा सकता है। व्यक्ति अपने टैलेंट के दम पर ही दुनिया के कोने कोने तक पहुँच सकता है। आपने सुना ही होगा, रिलायंस ग्रुप के मालिक धीरू भाई अंबानी कभी पेट्रोल पंप में तेल भरते थे, ऐसा लोगों ने कहा है। अलग अलग कहानियाँ थी कि बहुत ही गरीब परिवार था, लेकिन आज की डेट में देखिए, आज हमारे भारत का एक बहुत बड़ा घराना माना जाता है। आज भारत की इकोनॉमी का ऊपर और नीचे आना इनके व्यापार पर निर्भर करता है। टाटा ग्रुप को आप देखिए या फिर किसी भी ऐसे सक्सेसफुल इंसान की तरफ आप नज़र उठाकर देखिए, उसके पीछे उनका कहीं ना कहीं टैलेंट और उनके दृढ़ निश्चय और संकल्प जो भी है वो उनके साथ में रहा। इसी प्रकार हमारी एक गायिका जिनका निधन हो चुका है, लता मंगेशकर, ये भी एक बहुत ही छोटी गायिका थी, लेकिन इनका जो टैलेंट था इसको दुनिया ने पहचाना और कहीं ना कहीं ये हर दिलों की आवाज़ बन गई और इन्होंने अपने सुरों के संगीत से पूरी दुनिया में अपनी एक ऐसी जगह बनाई कि इन्हें स्वर कोकिला के नाम से जाना जाने लगा। और लता जी ने अपनी शुरुआत बहुत ही छोटे करियर से की थी, लेकिन बानवे वर्ष की उम्र में इनकी मृत्यु हुई कोरोना काल के दौरान। इस दौरान पे उन्होंने देश के लिए जो कुछ किया बहुत बड़ी बात है, क्योंकि शायद ही अपने देश को ऐसी कोई दूसरी गायिका मिल पाएगी जिन्होंने हर भाषा में अपने गानों को देखा। और इसके पीछे उन्होंने बहुत संघर्ष भी किया और उनकी जो संपत्ति की बात है, जो कि दैनिक जागरण के अंतर्गत में ई पेपर से हम लोगों ने देखा है कि लता मंगेशकर अपने पीछे छोड़ गए इतने करोड़ की संपत्ति। देखिए, लता मंगेशकर ने पहली बार मराठी फिल्म में काम किया था, जिसका पहला गाना कभी रिलीज भी नहीं हुआ था। लेकिन देखिएगा यहाँ पर इसमें इनकी जो कमाई हुई थी मात्र कितनी हुई थी, पच्चीस रुपए की हुई थी। अब समझिएगा, व्यक्ति कहता है शुरुआत ही हमें बहुत बड़ा चाहिए, लेकिन इन्होंने शुरुआत की थी मात्र पच्चीस रुपये से। इसके बाद में और देखिए क्या क्या चीज़ें इनकी साथ में हुई।
फिर इसके बाद में इन्होंने लगातार अपने पैशन को बनाए रखा और अपने इसी प्रोफेशन को अपना सब कुछ बनाया। तब ये बन गई स्वर कोकिला, मतलब इनको स्वर कोकिला के नाम से जाना जाने लगा। और ये बानवे साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह चुकी हैं। छः फरवरी की सुबह उन्होंने अंतिम सांस ली, जहां कोरोना से संक्रमित होने के बाद उन्हें भर्ती किया गया था। लता मंगेशकर के निधन से पूरे देश में शोक की लहर है। भारत रत्न से सम्मानित थी। ध्यान दीजिएगा, मैं सिर्फ इसलिए इस बात को बता रहा हूँ क्योंकि यदि व्यक्ति अपने टैलेंट को पहचाने, आज के नवयुवक सिर्फ नौकरी के पीछे भाग रहे हैं। मैं आपको बता दें, नौकरी का संधि विच्छेद करिए, शायद नो कैरियर ही निकलता है मेरे हिसाब से। मेरे हिसाब से नौकरी का जो संधि विच्छेद है सिर्फ नो कैरियर ही निकलता है, क्योंकि आज तक नौकरी करके कोई भी व्यक्ति अपने जीवन के सपने, सारे सपनों को पूरा नहीं कर पाया। आप नौकरी की जगह मालिक बनने की कोशिश करिए, स्वयं के टैलेंट को पहचानिए, स्वयं के अंदर छुपी क्षमताओं को देखिए और आपके अंदर से, आपके अंतरात्मा से जो भी आवाज़ निकलती है आप उसी प्रोफेशन में लग जाइए। ईश्वर चाहेगा एक दिन ऐसा समय आएगा कि वही प्रोसे-, वही प्रोफेशन आपको आपकी ज़िंदगी में बहुत ऊंचाई तक ले जाएगा। वही इनके साथ भी हुआ। ये भारत रत्न से सम्मानित की गई और सन उन्नीस सौ बयालीस में उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी। इन्होंने छत्तीस भाषाओं में लगभग पचास हज़ार से भी ज़्यादा गाना गाए हैं। एक गायिका के तौर पर इतना लंबे करियर में लता मंगेशकर ने काफ़ी संपत्ति बनाई थी। जैसे कि ट्रस्ट, ये जो आपकी एक वेबसाइट दी गई है, इसमें एक रिपोर्ट के मुताबिक कुछ इनकी जो भी बातें कही गई हैं वो हम आपको दिखाते हैं। ये दिखाने के पीछे हमारा कोई और मकसद नहीं, दिखाने के पीछे हमारा सिर्फ एक मकसद है कि आप भी अपने अंदर के टैलेंट को पहचानिए और जीवन में सिर्फ उसी को लेकर आगे बढ़िए, आप बहुत लंबे जाएंगे। लता मंगेशकर की जो कुल प्रॉपर्टी बताई गई वो लगभग पचास मिलियन अमेरिकी डॉलर के आसपास है। इसका मतलब है यदि हम भारतीय रुपयों में गिनती करें तो तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए हैं। ये ध्यान दीजिएगा कि यदि आप पूरे जीवन भी नौकरी करेंगे तो आप एक करोड़ रुपए नहीं कमा पाएंगे। यदि आप पूरे जीवन नौकरी करते हैं, यदि आपकी उम्र पच्चीस से तीस वर्ष है, यदि आप पूरे जीवन मेहनत करते हैं और एक साधारण सी नौकरी मिलती है तो पूरे जीवन में भी आप एक करोड़ रुपए नहीं कमा पाएंगे। यदि आप पूरे पैसों को बचाते हैं तब भी नहीं कमा पाएंगे इतने।
और आपका अंत हो जाना है। यहाँ पर उन्होंने हर शान शौक को देखते हुए तीन सौ अड़सठ रुपये की प्रॉपर्टी बनाई है। लता जी का अधिकांश कमाई उनके गानों की रॉयल्टी है। और गानों की रॉयल्टी का मतलब ये है कि जो उन्होंने गाने गाए, ये गाने जब जब भी चलते हैं उनसे उनको कुछ ना कुछ पैसा बनता है। और लता मंगेशकर ने पहली बार मराठी फिल्म में कुछ गाया हुआ था। उनका पहला गाना कभी रिलीज नहीं हुआ, लेकिन कहा जाता है कि उन्हें पहली कमाई के रूप में मात्र पच्चीस रुपये मिले थे। लेकिन अंत तक वो करोड़ों की संपत्ति की मालकिन बनी। आखिरी समय में भी लता मंगेशकर की जो मासिक इनकम, मतलब जब इनकी इन्होंने अंतिम सांस ली, इस समय भी इनकी जो मासिक इनकम थी लगभग चालीस लाख रुपए थी। अब बताइए, चालीस लाख रुपया मासिक इनकम और सालाना में लगभग छः करोड़ रुपए बताई जा रही है। अब चालीस लाख रुपए इनकी जो मासिक इनकम है, मुझे नहीं लगता है कि ये जितना इन्होंने महीने में कमाया है या कमा रही थी, इतना व्यक्ति पूरी उम्र में कमा के रख सकता है। ये सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि इन्होंने अपने पैशन को अपना करियर बनाया। आप भी यदि शिक्षित हैं या अशिक्षित हैं तो आप देखिए आपको किस विषय की रुचि ज़्यादा है, कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जिसे आप पसंद करते हैं। सब्जेक्ट का मतलब मेरा किसी विषय से नहीं है, सब्जेक्ट का मतलब मेरा उस प्रोफेशन से है जिन्हें आप पसंद करते हैं। हो सकता है किसी व्यक्ति का पैशन हो इलेक्ट्रिसिटी, उसका जो रुझान है वो इलेक्ट्रिसिटी की तरफ हो तो आप उसमें आगे बढ़िए। किसी का अगर रुझान गाने की तरफ है, सिंगिंग पसंद है तो वो सिंगिंग को लगातार आगे बढ़ाएं। किसी का डांसिंग पसंद हो तो डांसिंग को आगे बढ़ाएं। किसी का कॉमेडी अगर हो वो कॉमेडी को आगे बढ़ाए। कोई व्यक्ति आईएएस आईपीएस बनना चाहता हो तो वो लगातार अध्ययन की तरफ ध्यान दे, एक एक चीज़ों को डीपली से देखे। मतलब जो भी आपको लगता है ज़िंदगी में कि मैं इस काम को बहुत बेहतर कर सकता हूँ, किसी के दू, किसी दूसरे के दबाव ज़बरदस्ती में आप ज़िंदगी में कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते हैं। आपके दिल से निकली हुई पहली आवाज़ वही आपकी अंतिम आवाज़ होती है और उसी सेक्टर में आप जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। तो ये एक खबर थी जो कि मैंने देखी और मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि ये एक कहानी है हमारे देश की बहुत ही सम्मानित व्यक्ति की, जिन्होंने भारत रत्न पाया और जिन्होंने एक जीरो से हीरो तक का सफ़र तय किया है। तो हमारी शुभकामनाएं आप सभी के साथ हैं और हम चाहते हैं कि आप भी अपने अंदर छुपी हुई शक्ति को पहचानें और उसके अनुरूप आप अपने जीवन में आगे बढ़ें। धन्यवाद।